नमस्ताप दोस्तों बदyबन साथ आपका आपको ऊंसरो आपको एक खास इंफोमेशन देंगे आपके फॉन से जुड़ी है दोस्तो आपको हम आज की वीडियो में बताएंगे कैं कि की आपके फुन का जो t heard shopee यह नंबर होता है क्या उसको बदला जा सकता है दोस्तो इसी टॉपिक पर इस वीडियो में बात करेंगे आपसे रिक्वेश्च इस वीडियो का एंड तक जरूर देखे अगर आपने हमारे चनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको फोन खो गया है तो जो भी जिसको भी वो मिला है उसके लिए आप एक मैसेज कैसे छोड़ सकते हैं तो इस तरह की कुछ इंफोमेशन हम आपको देंगे आपके फोन से जुड़ी तो बात करते हैं अभी फिलाल IMEI नंबर से जुड़ी हुई तो दोस्तो सबसे पहले IMEI नं इंटिटी कार्ड होता है तो उसी तरह से IMEI नंबर हर एक फोन का एक अलग एक यूनिक आईडी या नंबर होता है तो दोस्तो अब जब आपका फोन खो जाता है तो हम ज्यादा तर इसी नंबर के थू इसी नंबर की मत्दब से आपके फोन को ट्रेस कर पाते हैं या पुल IMEI नंबर को बदला जा सकता है और बहुत ही आसानी से इसको बदला जा सकता है दोस्तो इसे बदलने के लिए सिर्फ एक छोटी सी डिवाइज लगती है उसका नाम होता है फ्लैशर फ्लैशर का काम क्या होता है यह आपके मोबाइल को कंप्यूटर के साथ अटेच करता है और उसको अलाओ करता है कि वो आपके IMEI नंबर को मोडिफाई कर सके अब जब आपका IMEI नंबर को मोडिफिकेशन के लिए अलाओ कर दिया गया और जब उसको वहाँ पर अपडेट कर देते हैं IMEI नंबर को दूसरा नंबर वहाँ पर डाल दिया जाता है मोडिफाई करक आपके phone को trace करना, track करना या पता करपाना लगभग नामुम्किन हो जाता है तो दोस्तो IMEI number बदला जा सकता है या नहीं इस बारे में ही हम आपको information देना चाहते थे क्योंकि कई लोगों के मन में सवाल होता है कि हमारे phone का IMEI number है तो सब कुछ हम ढूंड लेंगे अपना phone पता कर लेंगे तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि IMEI number को भी change किया जा सकता है और ज्यादा तर जो उल्टे काम करने वाले होते हैं जो इस तरह काम करते हैं phone चुराना या जो भी आप समझ गए होंगे तो वो इसी तरह से IMEI number को change कर देते हैं जिसके बाद किसी भी phone की नई identity बन जाती है और उसे trace करना बहुत ही मुश्किल या लगबग नामुम्किन हो जाता है तो दोस्तों यह जानकर यह आपको कैसे लगी प्लीज हमें के लिए थैंक यू